हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का gk track YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके लिए July मंथ Current affairs से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और देखिए वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, तो आप इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस पाकिस्तानी खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, शोएब मलिक ने। पाकिस्तानी खिलाड़ी शोएब मलिक ने छह July दो हज़ार उन्नीस को अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय यानी कि अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। और देखिए ये टेस्ट क्रिकेट से पहले ही संन्यास ले चुके हैं। अब इनका कहना है कि ये सिर्फ टी ट्वेंटी मैच ही खेलेंगे। और देखिए मैं आपको बता दूं, इनसे पहले तीन July को भारतीय मध्य क्रम के बल्लेबाज अबांती रायडू ने भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। देखिए वर्ल्ड कप में अबांती रायडू का चयन न होने के कारण वे नाराज़ थे, इसलिए इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास लिया है। और देखिए आपको बता दूं, अबांती रायडू का कहना है कि अब ये सिर्फ I P L match ही खेलेंगे। तो आपको दोनों याद रखने हैं, इस महीने में इन दो खिलाड़ियों ने अभी संन्यास ले लिया है और जैसे कि वर्ल्ड कप चल रहा है तो आगे भी आपको कुछ खिलाड़ी संन्यास लेते हुए नजर आएंगे, तो मैं आपको उनके बारे में भी बता दूंगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत के किस शहर को यूनेस्को विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है? देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जयपुर को। देखिए राजस्थान की राजधानी जयपुर को अभी हाल ही में भारत के अड़तीसवें स्थल के तौर पर यूनेस्को विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। देखिए भारत में अब अड़तीस विश्व विरासत स्थल हैं, जिनमें से तीस सांस्कृतिक स्थल हैं, सात प्राकृतिक स्थल हैं और एक मिश्रित स्थल है। तो आपको याद रखना है। और अगर हम यहाँ पर बात करें जयपुर की, तो आप सभी को पता होगा जयपुर को गुलाबी नगर भी कहा जाता है। और देखिए कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जयपुर को किसने बसाया था, तो जयपुर को बसाया था महाराजा सवाई जयसिंह ने, या इनका दूसरा नाम है जयसिंह सेकंड ने। तो आपको याद रखना है। और यहाँ पर अगर हम बात करें यूनेस्को की, देखिए यूनेस्को की स्थापना सन उन्नीस सौ पैंतालीस में की गई थी और यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस यानी कि फ्रांस में। तो आपको ये सभी पॉइंट याद रखने हैं। और आपको ये जरूर याद रखना है कि जो भारत का में अड़तीसवां विश्व विरासत स्थल है जिसे अभी हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है, कौन सा है? जयपुर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार Railway को विश्व में सर्वश्रेष्ठ बनाने के लिए दो हज़ार तीस तक कितने करोड़ रुपए का निवेश करेगी? राइट आंसर ऑप्शन सी, पचास लाख करोड़ रुपए का। देखिए रेल मंत्री पीयूष गोयल जी का कहना है कि सरकार ने भारतीय Railway को विश्व में सर्वश्रेष्ठ बनाने के उद्देश्य से दो हज़ार तीस तक पचास लाख करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य रखा है। देखिए उन्होंने कहा है कि Railway में पर्याप्त निवेश न होने की वजह से देश में Railway बुनियादी बुनियादी संरचना पिछले पैंसठ वर्षों में सिर्फ तीन प्रतिशत की ही वृद्धि हो पाई है। तो इसलिए भारत सरकार ने अभी हाल ही में दो हज़ार तीस तक Railway में पचास लाख करोड़ रुपए का निवेश का लक्ष्य रखा है। तो आपको याद रखना है। और देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें Railway की, तो भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? ट्रेन अट्ठारह है, जिसका नाम बदलकर वंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आपको याद रखना है। और अगर हम बात करें भारत का अट्ठारहवां Railway जोन कौन सा है, कहाँ पर बनेगा, तो ये आंध्र प्रदेश में बनेगा और इसका नाम होगा दक्षिण तट Railway. तो आपको याद रखना है, आने वाले एग्जाम में एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत का जो अट्ठारहवां जोन बनेगा वो आंध्र प्रदेश से बनेगा और उसका नाम होगा दक्षिण तट Railway. तो आपको सही पॉइंट याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में रिलायंस जियो ने किसके साथ मिलकर डिजिटल उड़ान के लिए समझौता किया है? सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, फेसबुक के साथ मिलकर। देखिए डिजिटल साक्षरता पहल डिजिटल उड़ान को बढ़ावा देने के लिए रिलायंस जियो ने फेसबुक के साथ समझौता किया है। अगर हम यहाँ पर बात करें फेसबुक की, तो फेसबुक की स्थापना कब हुई थी? सन दो हज़ार चार में फेसबुक की स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। और देखिए गूगल का हेडक्वार्टर भी कैलिफोर्निया में है, तो आपको याद रखना है। और यहाँ पर अगर हम बात करें फेसबुक के सी ई ओ और फाउंडर कौन है, तो मार्क जुकरबर्ग हैं, आप सभी को पता होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वन जीरो सेवन सिक्स मुख्यमंत्री टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर जारी किया है? तो देखिए इसका आंसर आपको पहले ही पता होगा, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने। देखिए उत्तर प्रदेश सरकार ने भी हाल ही में वन जीरो सेवन सिक्स मुख्यमंत्री टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। देखिए इस नंबर पर राज्य से कोई भी व्यक्ति राज्य के किसी भी स्थान से या किसी भी कोने से किसी भी समय चौबीसों घंटे और सप्ताह के सातों दिन कॉल करके अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। तो आपको ये नंबर याद रखना है। अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं तो अगर आपको कोई परेशानी है, कोई समस्या है, तो आप इस नंबर पर अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हो। और यहाँ पर अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के सी एम कौन है, तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और उत्तर प्रदेश के गवर्नर हैं राम नाईक। और यहाँ पर बात करें उत्तर प्रदेश की राजधानी आप सभी को पता होगा लखनऊ है। और देखिए लखनऊ से कई बार एग्जाम एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि लखनऊ किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो देखिए लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा है, तो आपको ये भी याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कौन सा राज्य पर्यटन को प्रोत्साहन देने के लिए तीन सौ सोलह पर्यटन स्थल विकसित करेगा? तो कौन सा राज्य करेगा? असम राज्य। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, असम राज्य। देखिए इस राज्य में असम दर्शन परियोजना के तहत इन पर्यटन स्थलों को विकसित करने के लिए एक सौ पचास करोड़ रुपए का खर्च आएगा। तो आपको याद रखना है कि ये जो तीन सौ सोलह पर्यटन स्थल हैं इन्हें असम राज्य ही विकसित करेगा। और यहाँ पर बात करें असम के सी एम यानी कि मुख्यमंत्री कौन है, तो सर्बानंद सोनोवाल है। और यहाँ के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। और असम की देखिए राजधानी क्या है, दिसपुर है। और देखिए असम के दो महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, कौन कौन से हैं, काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क। तो ये कई बार एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो आपको याद रखना है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार किस राज्य की राजधानी में तीन खेलकूद उत्कृष्ट केंद्र स्थापित करेगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। देखिए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर में केंद्र सरकार तीन खेलकूद उत्कृष्ट केंद्र स्थापित करेगी। देखिए खेल मंत्री किरण रिजिजू जी ने कहा है कि ये केंद्र मार्शल आर्ट, भारोत्तोलन और मुक्केबाजी के लिए होंगे। तो आपको याद रखना है ये जो तीन खेलकूद उत्कृष्ट केंद्र होंगे ये सिर्फ मार्शल आर्ट, भारोत्तोलन और मुक्केबाजी के लिए ही बनाए जाएंगे। और देखिए इनमें तीन सौ से अधिक खिलाड़ियों के रहने की सुविधा भी होगी, तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में सपना चौधरी किस पार्टी में शामिल हो गई हैं? तो देखिए सपना चौधरी के बारे में काफ़ी समय चर्चा चल रही थी कि ये किसी पार्टी में शामिल होने वाली हैं। तो देखिए हरियाणवी डांसर सपना चौधरी सात जुलाई दो हज़ार उन्नीस को बीजेपी पार्टी में शामिल हो गई हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बीजेपी पार्टी में। देखिए दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में सदस्यता अभियान कार्यक्रम में इन्हें बीजेपी के महासचिव शिवराज सिंह चौहान ने सदस्यता दिलाई, तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किन दो खिलाड़ियों ने सात जुलाई को वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? देखिए इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने आपको शुरू में भी कराया था। तो देखिए अभी हाल ही में सात जुलाई को दक्षिण अफ्रीका के दो खिलाड़ियों ने भी वनडे क्रिकेट से संन्यास लिया है, तो उनका नाम है इमरान ताहिर और जेपी डुमनी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों, यानी कि इमरान ताहिर और जेपी डुमनी ने। ये दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी हैं जिन्होंने सात जुलाई दो हज़ार उन्नीस को वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। तो देखिए अभी तक इस जुलाई महीने में चार खिलाड़ी ऐसे जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है, कौन कौन से हैं? एक तो अबांती रायडू है, इन्होंने सभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के प्रारूप से संन्यास लिया है। और दूसरे हैं शोएब मलिक, इन्होंने वनडे क्रिकेट से संन्यास लिया लिया है। और तीसरे और चौथे हैं इमरान ताहिर और जेपी डुमनी, तो इन्होंने भी वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा पाँच शतक लगाने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रोहित शर्मा ने। देखिए रोहित शर्मा ने एक वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा पाँच शतक लगाने का रिकॉर्ड बना दिया है, तो आपको याद रखना है। देखिए इन्होंने श्रीलंका के खिलाड़ी कुमार संगकारा का रिकॉर्ड तोड़ा है, जिन्होंने एक वर्ल्ड कप में चार शतक लगाए थे। तो अब पाँच शतक लगाने वाले एक वर्ल्ड कप में खिलाड़ी कौन बन गए हैं? रोहित शर्मा। तो आपको उनका नाम याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
वनडे क्रिकेट में सौ विकेट लेने वाले दूसरे सबसे तेज भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता होगा दो हज़ार उन्नीस का वर्ल्ड कप चल रहा है, तो इसमें काफ़ी सारे रिकॉर्ड्स भी टूट रहे हैं, तो आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो इसी प्रकार से वनडे क्रिकेट में सौ विकेट लेने वाले भारत के दूसरे सबसे तेज गेंदबाज बने हैं जसप्रीत बुमराह। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जसप्रीत बुमराह। इन्होंने सत्तावन मैचों की पारियों में सौ विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया है। और अगर हम बात करें भारत के सब पहले गेंदबाज कौन थे जिन्होंने सबसे तेज सौ विकेट लिए थे, तो उनका नाम है मोहम्मद शमी। इन्होंने छप्पन मैच की मैचों की पारियों में सौ विकेट लिए थे। और यहाँ पर अगर हम बात करें विश्व की कि विश्व में पहले गेंदबाज कौन है जिन्होंने सबसे तेज सौ विकेट लिए हैं वनडे मैचों में, उनका नाम है राशिद खान। अफगानिस्तान के खिलाड़ी राशिद खान ने सिर्फ चौवालीस मैचों की पारियों में ही सौ विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया है। तो आपको ये सभी याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में आई बी पी एस के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बी हरदीश कुमार को। आपको याद रखना है आई बी पी एस यानी कि institute of banking personnel selection, इसका नया निदेशक नियुक्त किया गया है बी हरदीश कुमार को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जन चौपाल कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो किस राज्य ने किया है? तो छत्तीसगढ़ राज्य ने। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य ने। देखिए इसमें छत्तीसगढ़ के लोगों की समस्या का समाधान करने के लिए एक सप्ताह में जन चौपाल लगाई जाएगी, जिसमें लोगों की सभी सभी समस्याएं दूर की जाएंगी। तो आपको याद रखना है ये जन चौपाल कार्यक्रम है ये छत्तीसगढ़ राज्य में शुरू किया गया है। देखिए अगर बात करें छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है, तो भूपेश बघेल हैं और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। तो चलिए अब लास्ट वीडियो क्वेश्चन देख लेते हैं जो मैंने आपसे पिछली वीडियो में पूछा था। भारत के प्रतिष्ठित आईफा अवार्ड्स दो हज़ार उन्नीस का आयोजन इनमें से कहाँ किया जाएगा? तो ये क्वेश्चन मैंने आपसे पिछली वीडियो में पूछा था, तो सभी लोगों ने इसका सही आंसर दिया था। तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी, नेपाल में। आपको याद रखना है दो हज़ार उन्नीस का आईफा अवार्ड्स का आयोजन नेपाल में किया जाएगा। तो चलिए अब आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो आज का क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस बीस के आम बजट को क्या नाम दिया गया? तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि जो पाँच July दो हज़ार उन्नीस को आम बजट पेश किया गया था उसे क्या नाम दिया गया था। साथ ही आपको बताना है कि ये बजट किसने पेश किया था। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिख सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो देखिए मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछली वीडियो में कराया था जो मैंने बजट के ऊपर वीडियो बनाया था। अगर आपको इसका आंसर नहीं पता है तो आप उस वीडियो में जाकर इसका आंसर देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके लिए वीडियो जरा सा भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।